जय हिंद दोस्तों, vertexclasses में आपका स्वागत है। आज हम पहला चैप्टर फिजिक्स का पढ़ने जा रहे हैं। फिजिक्स के 12th का पहला चैप्टर है और उसका पहला ही टॉपिक है Electric charge. Electric charge होता क्या है, आपने बेसिकली आपने देखा भी होगा Electric charge को। The property of material by which it exert, या तो एक्सर्ट करेगा और experience electric and magnetic effect is called the electric charge. किसी भी मटेरियल की ऐसी प्रॉपर्टी जिसकी वजह से या तो electric, electric फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड एक्सर्ट होगा या हम उसे क्या करेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Electric charge. भैया तुमने देखा होगा Electric charge क्या करता है, या तो electric इफेक्ट को प्रोड्यूस करेगा या फिर क्या करेगा, electric, अ, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करेगा। Electric फील्ड या मैग्नेटिक इफेक्ट दोनों को effect, electric and magnetic effect को क्या करेगा, प्रोड्यूस करेगा, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Electric charge बोलेंगे। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल्स हम लोग देख लेते हैं। एग्जांपल्स में क्या लिखा है, experience of seeing a spark. जब भैया तुमने दो तार लिए, एक पहला तार लिया पॉजिटिव वाला और दूसरा charge, दूसरा जो तार ले लिया वो नेगेटिव वाले ले लिया, और दोनों तारों को क्या कर दिया, एक दूसरे को टच करा दिया। जब टच कराते हैं तो तुमने जो स्पार्क देखा होगा, स्पार्क का मतलब होता है जो चिंगारियां निकलती हैं दोनों तारों को जोड़ने में। तो ये किसका एग्जाम्पल्स है, ये भी एक charge का एक एग्जाम्पल है। और हियरिंग ए क्रेकल्स, या फिर तुमने पटाखों की आवाज, चड़चड़ाने, चड़चड़ाहट की आवाज सुनी होगी, चट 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 की आवाज आती है, तो वो भी एग्जाम्पल्स किसका है, charge का ही है। लिखा है hearing a crackles when we take off our synthetic cloth. जब हम क्या करते हैं, सिंथेटिक क्लोथ्स को रिमूव करते हैं, सर्दियों में देखा होगा जब स्वेटर वगैरह हम लोग उतारते हैं तो एक स्पार्क सा आता है, चिड़चिड़ाने की आवाज़, चट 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 की आवाज़ आती है। तो वो किसकी वजह से हमें सुनाई पड़ती है, वो हमें charge की वजह से ही सुनाई पड़ती है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगले एग्जाम्पल में लिखा lightning in the sky during thunderstorms due to the electric discharge. तो इसमें यह लिखा है कि जब क्या होता है, थंडरस्टॉर्म आता है, बारिश होती है, ओले गिरते हैं, तूफान आता है, तो तुमने क्या सुना होगा या देखा होगा, लाइटनिंग इन द स्काई, तो तुमने बिजली की तड़क देखी होगी, एकदम से तड़कती है बिजली तड़ाक से, और चिंगारी, ऐसा लगता है कि चिंगारी निकल रही है, और लाइट उसकी वजह से दिखाई पड़ती है, लाइट भी दिखाई पड़ती है। वो किसकी वजह से होता है, due to electric discharge. Electric discharge की वजह से आकाश में लाइटनिंग दिखाई पड़ती है। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया Electric charge क्या होता है। किसी भी मटेरियल की, किसी भी मटेरियल की ऐसी प्रॉपर्टी जिसकी वजह से electric फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, या फिर हम लोग उसे क्या करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, उसे हम लोग Electric charge बोलते हैं। इसके एग्जांपल्स हम लोगों ने देख लिए, दोनों एग्जांपल्स देख लिए। फिर अगला टॉपिक है इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक भैया क्या होता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक को हिंदी में बोलते हैं स्थिर वैद्युतिकी। इलेक्ट्रोस्टैटिक का मीनिंग क्या होता है? The branch of physics, the branch of physics which deals with the study of charge. Physics की ऐसी ब्रांच जिसमें हम लोग डील करते हैं with the study of charge at rest. Physics की ऐसी ब्रांच जिसमें हम किसी charge के रेस्ट होने पर स्टडी करते हैं। भैया जो इलेक्ट्रोस्टैटिक होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक की प्रॉपर्टी है कि जो charge होगा वो रेस्ट में होगा, जिसे हम लोग बोलेंगे स्टैटिक charge. स्टैटिक का मतलब होता है रुका हुआ, एक जगह पर स्थिर होना चाहिए। The force, field and potential due to these charges is called electrostatic. भाई रुके हुए charge की वजह से, एक, अ, स्टेबल charge की वजह से क्या-क्या प्रोड्यूस होता है, देखो दिया गया है force, field and potential due to these charge. इस charge की वजह से फोर्स, फील्ड और पोटेंशियल प्रोड्यूस होता है, जिसे हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक और स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। फिर दोबारा से समझा देते हैं, the branch of physics which deals with the study of charge at rest. Physics की ऐसी ब्रांच जिसमें हम रे-, charge के रेस्ट होने की स्टडी करते हैं। The force, fields and potential due to these charges, इन चार्जों की वजह से फोर्स, फील्ड और पोटेंशियल प्रोड्यूस होता है, इज कॉल्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक और स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? इसे हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं या स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। ठीक है, अगले टॉपिक पे पहुंचते हैं। अगला टॉपिक क्या दिया गया है? अगला टॉपिक दिया गया है there are only two type of electric charge. भैया charge जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। There are only two type of electric charges. कौन कौन से चार्जेस होते हैं? एक पॉजिटिव charge होता है, दूसरा नेगेटिव charge होता है। अगर बात करें पॉजिटिव charge की, तो पॉजिटिव charge के बारे में आप जानते होंगे प्रोटॉन कैसा होता है। अगर हम बात करें प्रोटॉन की, तो प्रोटॉन कैसा charge है? प्रोटॉन एक पॉजिटिव charge है। प्रोटॉन एक पॉजिटिव charge है और जिस पर कितना charge होता है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। अगर इसके मास की बात करें तो मास ऑफ प्रोटॉन कितना होता है? मास ऑफ प्रोटॉन होता है 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven kilogram.
ठीक है भैया, जो charge होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक पॉजिटिव charge होता है और पॉजिटिव charge पर जो charge होता है वो होता है one point six into ten to the power minus nineteen. अच्छा, ये जो charge होता है वो किसमें होता है? पॉजिटिव में होता है। Charge होगा वो पॉजिटिव में होगा। अच्छा, इसकी प्रोटॉन की अगर बात करें तो प्रोटॉन कितना होता है? One point six seven into ten to the power minus twenty seven kilogram होता है। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरे charge की। दूसरा charge कौन सा है? दूसरा charge तुम्हारा है निगेटिव charge. दूसरा charge है तुम्हारा निगेटिव charge. अगर हम निगेटिव charge की बात करें तो इसमें इलेक्ट्रॉन आ जाता है, इसमें इलेक्ट्रॉन आ जाता है, और इलेक्ट्रॉन पर charge कितना होता है? इलेक्ट्रॉन पर charge होता है माइनस का one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। इतनी बात समझ में आ गई। इस पर जो charge होता है, इलेक्ट्रॉन पर जो charge होता है वो माइनस का होता है, माइनस का one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। अगर हम इसकी मास की बात करते हैं, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो nine point one into ten to the power minus thirty one kilogram होता है। ठीक है बेटा, ठीक है। अगली, अगला टॉपिक क्या है तुम्हारा? अगला टॉपिक है लाइक एंड अनलाइक charge. अब भैया like charges repel each other. अगर तुम्हारे charge कैसे हैं? लाइक charge हैं। मान लेते हैं हमने पहला charge ले लिया प्लस क्यू और दूसरा charge ले लिया प्लस क्यू। अब देखो दोनों charge कैसे हैं, एक प्लस का दूसरा भी प्लस का। जब दोनों प्लस के हैं तो क्या करेंगे? रिपल करेंगे। रिपल करने का मतलब क्या है? एक दूसरे को दूर भेजेंगे। देखो ये आवेश इधर जा रहा है और ये वाला आवेश किधर जा रहा है, उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन। ये इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है और ये वाला इस डायरेक्शन में। दोनों चार्जों के बीच में क्या हो रहा है? रिपल हो रहा है। रिपल का मतलब होता है फोर्स ऑफ रिपल्सन लग रहा है। फोर्स ऑफ रिपल्सन का मतलब होता है एक दूसरे को charge क्या करेंगे? दूर भेजेंगे। ठीक है, अगर हम इसी के अपोजिट में माइनस क्यू charge ले लें, अगर हम इसके अपोजिट में क्या ले लें, माइनस क्यू charge ले लें, दोनों में हमने माइनस क्यू charge ले लिए। अब ये देखोगे क्या करेंगे, ये भी तुम्हारे कैसे हैं, लाइक charge हैं। और लाइक charge क्या करते हैं हमेशा, लाइक charge हमेशा एक दूसरे को रिपल करते हैं। ठीक है, तो एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, रिपल करेंगे। ये charge एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, रिपल कर रहे हैं। ठीक है, इतनी बात याद रखना, एक दूसरे को रिपल कर देंगे। ठीक है, फिर अगला टॉपिक है तुम्हारा unlike charges attract each other. अगर तुम्हारे charge कैसे हैं, अनलाइक charge हैं। अनलाइक charge का मतलब क्या होता है, अगर दोनों charge डिफरेंट प्रॉपर्टी रखते हो, डिफरेंट प्रॉपर्टी का मतलब क्या है भैया, एक पॉजिटिव हो और दूसरा कैसा हो, नेगेटिव हो। तो एक मान लिया हमने एक charge कैसा ले लिया, प्लस का ले लिया, दूसरा charge कैसा ले लिया, माइनस का ले लिया। अब एक पॉजिटिव का है, दूसरा नेगेटिव का। जब एक पॉजिटिव का है और एक नेगेटिव का है तो पॉजिटिव वाला नेगेटिव की तरफ चल देगा, तभी तो अट्रैक्शन होगा। अट्रैक्ट लिखा है ना, अट्रैक्ट का मतलब नेगेटिव वाला इधर जाएगा और पॉजिटिव वाला भी इधर आएगा, दोनों एक दूसरे के पास आने की कोशिश करते हैं। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का मतलब ही होता है एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो ये दोनों charge क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। ठीक है भैया, यहां तक समझ में आ गया। तो आगे देखते हैं अगला टॉपिक। अगले टॉपिक में दिया गया है when, when we rubbed a glass rod with the silk cloth, then glass rod acquired positive charge and silk cloth acquired negative charge. तो ये charge का ही एक एग्जांपल है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि when a, when, when a we rubbed a glass rod, अगर हम क्या करें, किसी ग्लास रॉड को किसी सिल्क क्लॉथ के साथ क्या करते हैं, रब करते हैं। भाई हमने एक लिया, एक ग्लास रॉड ले ली ये इस तरीके की, और एक कपड़ा ले लिया, मान लिया ये कपड़ा हमने मान लिया सिल्क क्लॉथ। तो अब क्या करते हैं, इस ग्लास रॉड को इस सिल्क क्लॉथ के साथ इस तरीके से क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं। जब ग्लास रॉड को सिल्क क्लॉथ के साथ रब करते हैं तो ये जो ग्लास रॉड है इस पर पॉजिटिव charge आ जाएगा और ये सिल्क क्लॉथ है इस पर नेगेटिव charge आ जाएगा। बात को समझ पाए? ग्लास रॉड को जब सिल्क क्लॉथ के साथ रब करते हैं तो ग्लास रॉड पे पॉजिटिव charge और सिल्क क्लॉथ पर नेगेटिव charge आता है। वही लिखा, when we rubbed a glass rod with the silk cloth then the glass rod acquired positive charge. Glass rod जो होती है वो एक्वायर कर लेती है पॉजिटिव charge को and silk cloth acquired the negative charge. और जो सिल्क क्लॉथ होगा वो एक्वायर्ड करेगा नेगेटिव charge को। बात समझ पाए? अगला एग्जांपल दिया गया है, charge acquired by a glass rod और cat's fur is the called positive charge. भैया जो charge एक्वायर करता है कौन कौन, ग्लास रॉड और कैट्स फर, वो दोनों कैसे चार्जेस रखते हैं, पॉजिटिव charge रखते हैं। जबकि and the charge acquired by the ebonite and amber, जबकि जब charge एक्वायर करते हैं एबोनाइट और अंबर रॉड या फिर silk cloth is called negative. फिर दोबारा से हम एक्सप्लेन करते हैं, जब कोई ग्लास रॉड और कैट्स फर एक्वायर करते हैं charge को तो वो पॉजिटिव कहलाते हैं, और जब कोई charge एबोनाइट और अंबर रॉड या सिल्क क्लॉथ क्या करते हैं, एक्वायर्ड करते हैं, तो charge होता है नेगेटिव। ठीक है, यहां तक मेरी बात समझ पे आए? तो अगला टॉपिक इसका दिया गया है कंडक्टर्स। अच्छा, एक चीज हम आपको बता देना चाहते हैं, हम आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा सिलेबस पढ़ाएंगे, 12th class का, 9th class का, 10th class का और 11th class का।
लेकिन सबसे पहले हम 12th class पूरा कंप्लीट करेंगे। 12th class का ये पहला लेक्चर रहेगा, पहले लेक्चर के बाद दूसरा लेक्चर, तीसरा लेक्चर, इसी तरीके से हम पूरा सिलेबस, अ, बिल्कुल लाइन बाय लाइन पढ़ाते चले जाएंगे। आज हमने charge पढ़ाया है, फिर तुम्हें charge of addition, addition of charge पढ़ाएंगे, फिर तुम्हें क्या पढ़ाएंगे, कूलम्ब्स लॉ पढ़ाएंगे, फिर तुम्हें पढ़ाएंगे, अ, किसी पॉइंट charge के लिए electric फील्ड। इस तरीके से पूरे पूरे तुम्हें सिलेबस का यहीं पर वीडियोस दे दिया जाएगा। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको पूरे लेक्चर्स के नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएं और आपको पढ़ने में आसानी हो जाए। आपको किसी कोचिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम ये आपको श्योरिटी देते हैं कि आपको किसी कोचिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरे के पूरे नोट्स बने हुए आपको मिल जाएंगे। नोट्स आप क्या करें, इन नोट्स को अपने, अ, वीडियोस देखते जाएं और साथ में अपने नोट्स भी बनाते जाएं और सीखते भी चले जाएं। हम आपको सिखाने की और पूरे नोट्स प्रोवाइड करने की गारंटी करते हैं। ठीक है, अगला टॉपिक देखते हैं फिर हम। अगला टॉपिक दिया गया है कंडक्टर। कंडक्टर क्या होता है? कंडक्टर तो आपको पता ही होगा। कंडक्टर क्या होता है? The material through which the electric charge and current can flow easily. ऐसा मटेरियल जिसमें क्या करते हैं, electric charge या electric करंट क्या कर जाता है, आसानी से फ्लो कर जाता है, क्या कहलाते हैं? कंडक्टर्स कहलाते हैं। फिर दोबारा से समझ लें, द मटेरियल थ्रू विच, ऐसा मटेरियल जिसके through which the electric charge, electric charge और electric करंट आसानी से इजीली फ्लो हो जाता है, क्या कहलाता है? Electric करंट जब फ्लो हो जाता है तो उसे हम लोग बोलते हैं कंडक्टर्स बोलते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ पाए आप? कंडक्टर्स क्या होते हैं? जिसमें charge या electric करंट आसानी से फ्लो हो जाए। जैसे कि एग्जांपल्स देख लेते हैं, जितनी भी मेटल्स हैं, मेटल्स में कौन-कौन आ जाता है? जैसे कि तुम्हारा आयरन हो गया, जैसे कि तुम्हारा कौन हो गया, आयरन हो गया, और कौन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया। जबकि तुम्हें पता होगा जो सिल्वर होती है, सिल्वर क्या है, एक बेस्ट कंडक्टर है। सिल्वर में electric करंट सबसे ज्यादा फ्लो करता है। आपको ये क्वेश्चन, अ, ऑब्जेक्टिव में बन जाता है, which is the most, uh, most, uh, conductor, most electricity जो पास करता है कौन होता है, ये आपको बताना होगा। तो आपको एग्जांपल देना पड़ेगा कौन सा, सिल्वर। सिल्वर जो होता है electric करंट को सबसे ज्यादा पास करता है। तो ऑल द मेटल्स, जितने भी मेटल्स होती हैं, जैसे कि आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, सिल्वर हो गया और गोल्ड हो गया, ईटीसी, काफी ऐसे मेटल्स हैं। ठीक है, और दूसरा कौन सा है, ह्यूमन बॉडी। ह्यूमन बॉडी भी क्या करता है, आसानी से electric करंट को पास करता है। एंड अर्थ और पृथ्वी भी, जो हमारी अर्थ है, हमारी अर्थ भी क्या करती है, electric करंट को आसानी से फ्लो करती है।
तो कंडक्टर्स आपके समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इसके एग्जांपल्स की। एग्जांपल्स भी समझ गए, all metals, human body and earth ETC. जैसे कि ऑल मेटल्स में आ जाते हैं तुम्हारे आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, सिल्वर हो गया, और भी कॉपर वगैरह भी होते हैं, कॉपर हो गया, सोना हो गया, ये सब क्या है तुम्हारे बेस्ट कंडक्टर्स हैं। अगला टॉपिक है इंसुलेटर। इंसुलेटर क्या होते हैं? <clears throat> The material which resist the flow of electric charge and current are called insulator. ऐसे मटेरियल्स जो क्या करते हैं, अपोज करते हैं। रजिस्ट का मतलब अगर तुम चाहो तो लिख सकते हो अपोज। क्या लिख सकते हो? अपोज। जो क्या करते हैं, Electric charge का या electric करंट का क्या करते हैं, अपोज करते हैं। Electric charge का या electric करंट का क्या करते हैं, अपोज करते हैं, इंसुलेटर्स कहलाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल्स में अगर हम बात करें, एग्जाम्पल्स में वुड लिख सकते हो। वुड का मतलब होता है लकड़ी। लकड़ी में क्या, लकड़ी में भी ध्यान रखना, गीली लकड़ी में नहीं, लकड़ी कैसी होनी चाहिए, सूखी। भैया अगर गीली लकड़ी होगी तो उसमें क्या होगा, Electric करंट आसानी से फ्लो हो जाएगा, तो वो तो एक कंडक्टर की तरह वर्क करने लगेगी। जो वुड होती है, लकड़ी होती है, जैसे कि हमारे घरों में तखत पड़े हैं, बेड पड़े हैं, ये जो सूखी लकड़ी होती है वो इंसुलेटर कहलाती है। इंसुलेटर का मतलब क्या है, ऐसी चीज जिसमें करंट आसानी से फ्लो ना करे, charge का और Electric करंट का क्या करे, अपोज करे, तो इंसुलेटर्स कहलाते हैं। प्लास्टिक हो गया, रबर हो गई, मोम हो गया, कार्बन हो गया, ये किस टाइप के एग्जांपल्स हैं, इंसुलेटर। इंसुलेटर का मतलब है इसमें करंट आसानी से फ्लो नहीं होगा, इसमें करंट आसानी से फ्लो नहीं होगा। ठीक है, अगला टॉपिक अगर हम बात करें अगले टॉपिक की, तो अगला टॉपिक है तुम्हारा इंसुलेटर। इंसुलेटर तो हो गया ना, अब पढ़ेंगे सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं? The material which resist the flow of electric charge and current but the value of their resistance is in between the conductors and insulators are called semiconductors. तो डेफिनेशन तो हमने पढ़ ली, डेफिनेशन अभी तो समझ में आई नहीं होगी, अब हम समझाते हैं। द मटेरियल विच रेजिस्ट, ऐसा मटेरियल जो क्या करता है, रेजिस्ट करता है, किसके लिए, the flow of electric charge. मतलब जो Electric charge फ्लो हो रहा था, जो Electric charge फ्लो हो रहा था उसका क्या करेगा, रजिस्ट करेगा। रजिस्ट का मतलब क्या है, अभी बताया था, अपोज करेगा। एंड करंट, और साथ में ही charge के साथ में किसका अपोज करेगा, Electric करंट का भी अपोज करेगा। But the value of their resistance, जो इनकी वैल्यू होगी रेजिस्टेंस की वो किसके मध्य में होगी, in between conductors and insulators, conductors और इंसुलेटर के बीच में होगी, आर कॉल्ड, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, सेमीकंडक्टर्स बोलेंगे। ठीक है, अगर बात करें एग्जाम्पल्स की, एग्जाम्पल्स में कौन-कौन है? सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, कार्बन है। अच्छा, जो सिलिकॉन है, कार्बन है, जर्मेनियम है, इनकी वैलेंसी कितनी होती है? अगर वैलेंसी की बात करें तो इनकी वैलेंसी 4 होती है। अब याद इस तरीके से भी कर सकते हो कि जैसे कि जर्मेनियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, कार्बन हो गया, इनकी सभी की वैलेंसी क्या है? आउटर मोस्ट सेल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिन्हें हम लोग क्या बोल सकते हैं? सेमीकंडक्टर्स बोलते हैं। अगर हम बात करें कि तुमने सेमीकंडक्टर्स बच्चों कहीं देखे हैं, तो तुम बता सकते हो सर सेमीकंडक्टर्स हमने बिल्कुल भी देखे हैं, बहुत बार देखे हैं। एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करेंगे तो एग्जाम्पल्स तुम क्या बताओगे? कहोगे सर हमने, अ, कहाँ कहाँ देखे हैं सेमीकंडक्टर, जैसे कि तुम्हारी आईसी हो गई, जितनी भी इंटीग्रेटेड सर्किट, आईसी का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, जितनी भी हमने आईसीज देखी हैं, और उसके अलावा हमने क्या देखा है, आईसी के अलावा तुमने क्या देखा, मेमोरी कार्ड देखा होगा। मेमोरी कार्ड पे जो पीली पीली, अ, लेयर टाइप की चढ़ी होती है मेटल्स की, वो किसकी बनी होती है, सेमीकंडक्टर्स की बनी होती है। ठीक है, तो अगले टॉपिक की हम बात करते हैं। अगला टॉपिक क्या हमारा है? अगले टॉपिक की अगर हम बात करते हैं तो अगला टॉपिक है तुम्हारा additive of charge. Additive of charge का मतलब है एडिशन से जुड़, एडिटिव का मतलब क्या है, एडिशन, एडिशन का मतलब होता है योग। Additive of charge, electric charges is a scalar quantity. जो Electric charge होते हैं वो किस टाइप की क्वांटिटी रखते हैं? जो Electric charge होते हैं वो स्केलर क्वांटिटी रखते हैं। इतनी बात समझ में आ गई। So the total charge of the system is obtained simply by adding. तो जो टोटल charge होगा किसी सिस्टम पर उसे हम क्या कर देंगे, सिंपली ऐड कर देंगे। And different charge algebraically with proper sign according to their charges. जैसे कि हम मान लिया हमारे पास एक charge Q1 है, दूसरा charge क्या है Q2 है, तीसरा charge Q3 है। ये सब किसके हैं, प्लस के हैं। एक माइनस का ले लिया Q3 और एक किसका ले लिया, प्लस का ले लिया, फिर हमने माइनस का Q5 ले लिया, डॉट डॉट डॉट, और कौन से ले सकते हैं, हमने Qn ले लिए। अब हमें बताना क्या है, additive of charge. Additive of charge की प्रॉपर्टी ये है कि जो charge दिए गए हों सिंपली उनका क्या कर लें, एल्जेब्रिक, एल्जेब्रिकली सम कर लें। एल्जेब्रिकली सम का मतलब है कि अगर हम Q charge को लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, Q1 plus Q2, और ये देखो तीसरा वाला किसमें दिया गया है, माइनस में दिया गया तो माइनस में लिख दो, Q1 plus Q2 plus plus लिखना था लेकिन हमारे पास माइनस में charge दिया तो माइनस में लिख दिया, प्लस क्या लिखेंगे, Q4 लिखेंगे। अच्छा अगर ये प्लस में अगर होता तो प्लस में लिखते, अगर ये किसमें है माइनस में तो माइनस का Q5 लिखेंगे, plus dot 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 Q N लिख देंगे। तो सिंपल सी बात है, किसी भी सिस्टम में, किसी भी सिस्टम में जितने charge होंगे उनका सिंपली एल्जेब्रिकली सम कर लेते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं एडिटिव ऑफ charge बोलते हैं। ठीक है, अगला टॉपिक देखें।
अगला टॉपिक ये है कि object acquiring two kinds of charges on rubbing. अगर कोई ऑब्जेक्ट क्या करते हैं, दो तरीके के ऑब्जेक्ट हैं, अगर उन्हें रगड़ते हैं, रब करते हैं, तो उनके चार्जेस के इफेक्ट क्या पड़ते हैं हम लोग देख लेते हैं। अब हम लोगों ने देखा कि एक तरफ हमने लिख लिया पॉजिटिव charge और दूसरी तरफ लिख लिया नेगेटिव charge. अगर हम ग्लास रॉड को, अगर हम ग्लास रॉड को सिल्क क्लॉथ के साथ रब करें, अगर हम ग्लास रॉड को सिल्क क्लॉथ के साथ रब करते हैं तो ग्लास रॉड जो होगी वो पॉजिटिव हो जाएगी और सिल्क क्लॉथ कैसी हो जाएगी, निगेटिव charge रखेगी। वहीं दूसरा एग्जांपल दिया गया है फर और वुलन क्लॉथ। फर और वुलन क्लॉथ को अगर हम एबोनाइट या अंबर या रबर के साथ रब करेंगे तो जो फर है वो पॉजिटिव charge हो जाएगी या वुलन क्लॉथ है वो पॉजिटिव charge हो जाएगी, जबकि एबोनाइट, अंबर और रबर कैसी हो जाएंगी, निगेटिव charge. अगर हम वुलन कोट को प्लास्टिक सीट के साथ रगड़ते हैं, वुलन कोट को अगर प्लास्टिक सीट के साथ रगड़ते हैं तो वुलन कोट कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, और प्लास्टिक सीट निगेटिव हो जाएगी। अगर वुलन कॉर्पेट लेते हैं, अगर वुलन कॉर्पेट को रबर शूज के साथ रगड़ते हैं तो तुम्हारा वुलन को कारपेट जो होगी वो पॉजिटिव हो जाएगी और रबर शूज जो होंगे वो निगेटिव हो जाएंगे। इसी तरीके से नायलॉन और एसीटेट को अगर हम क्लॉथ के साथ रगड़ेंगे तो नायलॉन और एसीटेट पॉजिटिव हो जाएगा और क्लॉथ कैसे हो जाएंगे, निगेटिव charge हो जाएंगे। ड्राई हेयर और कॉम्ब, तुमने ये तो बहुत बच्चों ने बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स ये, अ, यूज किया गया है। जब हम क्या करते हैं, ड्राई हेयर के साथ अगर कॉम्ब, कॉम्ब का मतलब होता है कंघी, अगर किसी कंघी को ड्राई हेयर के साथ रब करते हैं तो ड्राई हेयर कैसे charge लेके चले जाएंगे, पॉजिटिव charge, और जबकि कॉम्ब जो होगा वो निगेटिव charge लेके निकल जाएगा। याद रहेगा, ड्राई हेयर पॉजिटिव charge रखते हैं और कॉम्ब जो होती है, कंघी जो होती है वो निगेटिव charge. तुमने ये वाला तो एग्जाम्पल बहुत किया होगा, तुमने काफी कागज को छोटा छोटा नन्ना नन्ना करके काट के फैला लिया होगा और फिर स्केल को <clears throat> कहाँ पे रगड़ा होगा, अपने बालों में। जब बालों में रगड़ते हैं फिर कम-, कंघी को इस तरीके से ले जाते हैं, देखते होगे छोटे छोटे जो टुकड़े होते थे कागज के वो हमारे, अ, स्केल में चिपक जाते थे। वो किसकी वजह से होता था, ड्यू टू electric charge हो जाता था। तो charge का अभी टॉपिक खत्म होता है। अ, अगले वीडियो में हम कुछ दूसरा टॉपिक पढ़ाएंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप हमारे नए चैनल पर रहे हों तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको पूरा सिलेबस आसानी से मिल जाए, आपको हर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तब तक के लिए शुक्रिया, सत श्री अकाल, धन्यवाद।